खबर लोहाघाट से है, जहां साइट्रस फलों के दाम न मिलने से इस क्षेत्र के किसान मायूस दिखाई दे रहे हैं। किसान यूनियन ने उद्यान विभाग से इनके क्रय केंद्रों को खोलने की मांग की है। आपको बता दें, लोहाघाट क्षेत्र में बहुतायत में होने वाले साइट्रस फलों जैसे संतरा, माल्टा, नींबू, जमीर आदि फलों के बाजार में दाम न मिलने से क्षेत्र के किसान काफी मायूस हैं। दाम नहीं मिलने से किसानों के द्वारा फलों का तुड़ान भी नहीं किया जा रहा है। जिला किसान यूनियन भानू के जिला मीडिया प्रभारी मोहन चंद्र पांडे ने कहा कि साइट्रस फल बाजार में चार से पाँच रुपए किलो के दाम में खरीदा जा रहा है, जिसमें किसानों का किराया भाड़ा तक निकलना मुश्किल हो रहा है। इस कारण किसान फलों को बाजार में बेचने के लिए नहीं जा रहे हैं, जिस कारण क्षेत्र के किसानों का बागवानी से मोह भंग हो रहा है। पांडे ने कहा, एक तरफ उद्यान व सहकारिता विभाग किसानों की आय दोगुनी करने की बात करता है, तो दूसरी ओर साइट्रस फलों को खरीदने के लिए अभी तक क्रय केंद्र नहीं खोले गए हैं। इस वजह से क्षेत्र के किसानों में काफी आक्रोश और मायूसी है। वहीं किसानों ने प्रशासन से साइट्रस फलों का क्रय केंद्र जल्द खोलने की मांग की है। जिला उद्यान अधिकारी चंपावत टीएन पांडे ने कहा, उद्यान विभाग जल्द साइट्रस फलों व अदरक को खरीदने के लिए सहकारिता विभाग के साथ मिलकर क्रय केंद्र खोलने जा रहा है। किसानों को उनकी उपज का उचित मूल्य दिलवाया जाएगा। मालूम हो, आजकल लोहाघाट क्षेत्र में साइट्रस फलों के पेड़ फलों से लदे हुए हैं, लेकिन कोई खरीदार नहीं है और इस कारण किसान बेहद मायूस नजर आ रहे हैं। जाहिर सी बात है, इसका संज्ञान प्रशासन को लेना चाहिए।
नमस्कार, मैं मोहन चंद्र पांडे। मैं जो है आज ये माल्टा और बड़े नींबू के बारे में बात करना चाहूँगा, क्योंकि जो हमारा क्षेत्र है, जो सीमांत क्षेत्र है, उसमें जो माल्टा है और बड़ा नींबू है बहुतायत मात्रा में होता है, लेकिन इसका मार्केट रेट बहुत कम होने के कारण यह माल्टा जो है खेतों पर लटका हुआ है और गिरकर सारा बर्बाद हो रहा है, क्योंकि जो बड़ा नींबू है उसका तीन चार रुपये से ज़्यादा रेट नहीं होता और जो माल्टा होता है उसका सात आठ रुपये से ज़्यादा रेट नहीं होता है। और यहाँ से जो लोहाघाट या चंपावत जाने तक बहुत ज़्यादा भाड़ा लगता है, जिसकी वजह से जो है किसानों में इसको इसका कोई फ़ायदा नहीं होता है। और यह एक ऐसी ऐसा ऐसी प्रजाति है जो बहुत जल्दी ग्रोथ भी करती है और बहुत जो है फलता फूलता भी है। और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं सीमांत क्षेत्रों में जिसकी जो जिसका भाव न होने के कारण जो है वो सारी चीज़ें बर्बाद होती हैं। तो हम सरकार से और विभागों से यही अनुरोध करना चाहेंगे कि इसका अधिक से अधिक उपयोग किया जाए। और जैसे तेज़ पत्ता है, तेज़ पत्ता भी बहुत मात्रा में यहाँ होता है, किसान लोग लगाते भी हैं, लेकिन तेज़ पत्ते का भी भाव नहीं होने के कारण लोगों ने जो है उसके प्रति लगाव उनका कम हो रहा है। और कई लोगों ने तो जो तेज़ पत्ते के पौधे लगाए हुए पौधे भी जो है वो काट दिए हैं, क्योंकि उनका रेट इतना ज़्यादा नहीं होता है और बहुत कम रेट होता है। तो हम यही गुजारिश करना चाहेंगे कि इनका जो है जो है सरकार और विभागों के द्वारा इनके रेट में बढ़ोतरी की जाए ताकि किसानों का मोह भंग ना हो और पलायन भी रुक सके। धन्यवाद।
लोहाघाट से लक्ष्मण सिंह बिष्ट की रिपोर्ट।